Hello everyone and welcome to cardekho. आज हैं हम Hyundai Venue facelift में और बात करने वाले हैं इसके instrument cluster के बारे में। अब ये पहले से बिल्कुल चेंज हो गया है। पहले आपको एनालॉग मिलता था, अब ये डिजिटल मिलता है। इसमें आप देखेंगे तो लेफ्ट में नीचे की तरफ आपको आपका फ्यूल लेवल मिल जाता है और लेफ्ट में बड़ा आपको स्पीड भी मिल जाता है। राइट साइड की बात करें तो नीचे आपको इंजन ऑयल टेम्परेचर और फिर आपका RPM हो जाता है। जैसे ही आप रेव्स करते हैं तो ये आप देख सकते हैं वहाँ पे ये लाइट्स भी बढ़ती रहती हैं। अब जो DCT model आता है उसके साथ आपको ड्राइव मोड्स भी मिलते हैं। तो जब आप ड्राइव मोड चेंज करते हैं तो थीम भी instrument cluster की चेंज हो जाती है। अगर मैं मेन्यूज़ की बात करूं तो यहाँ पे आपको आपका ड्राइव इंफॉर्मेशन मिल जाता है मल्टीपल ट्रिप्स के साथ। इसके बाद आपको नेविगेशन मिल जाता है। तो अगर आपने अपने इनबिल्ट नेविगेशन में कोई डेस्टिनेशन सेट करी है तो आपको वो मुड़ने की डिटेल्स यहाँ पे भी दिख जाएंगी। इसके अलावा आपके पास टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन सिस्टम मिल जाती है। तो टायर प्रेशर जो भी गाड़ी के होते हैं वो यहाँ पे आपको दिख जाते हैं। पहले खाली लो प्रेशर आपको वार्निंग ही मिलती थी, लेकिन अब आपको सारे डिटेल प्रेशर्स भी इस गाड़ी में मिलेंगे। और फाइनली जैसे मैंने आपको बताया था, ये वही ड्राइविंग इंफॉर्मेशन। जब आप गियर चेंज करते हैं तो ऊपर की तरफ लेफ्ट में वो इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है। जैसा अभी आपने देखा, ये पार्किंग सेंसर्स का डेटा भी आपको यहीं पे मिल जाएगा। ड्राइव स्पोर्ट्स की जानकारी भी यहाँ मिल जाती है। और अगर आप पैडल शिफ्टर्स का यूज़ करते हैं तो भी यहाँ पे जहाँ D1 लिखा है वहाँ पे फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड गियर लिखे हुए आ जाते हैं। गाड़ी टोटल कितनी चली है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको नीचे मिल जाती है, सबसे नीचे इस MID में नीचे राइट में, और सबसे ऊपर आपको मिल रही है आपकी गाड़ी की करंट फ्यूल लेवल के हिसाब से रेंज। तो ये था instrument cluster Hyundai Venue facelift का। अगर आपके कोई क्वेश्चंस है इसके बारे में तो ज़रूर पूछिए हमसे कमेंट्स में, वहाँ पे मैं ज़रूर उनका जवाब दूंगा। Thank you so much for watching.